हाई स्टुडेंट्स आज का टॉपिक हमारा नुमेरिकल्स हैं जो भी नुमेरिकल हैं मोलालिटी पर बेस्ट हम वो नुमेरिकल्स करेंगें ठीक है इनको प्रैक्टिस जरूर करिये पहला नुमेरिकल है नुमेरिकलमुला ए क्रिकल्स ए फ्सिय तुमेरिकल्स, थ् किश्य Ч пл सेखिए 59,671 थ मेरम्डाटी थीचा लिए विच कंटेन्स थ्री ग्राम आफ एच्सीयल इन नाइंटी ग्राम वाटर, नाइंटी ग्राम आफ वाटर, ओके बच्छो, देखें, सल्यूट आपका एच्सीयल है, सल्यूट का मास, सल्यूट का मास, सल्यूट का मोलर मास, और सॉल्यूट का मास वो भी केजी में, ओके, मास अफ सल्यूट, यहां सल्यूट क्या है, हल्यूट का मोलर मास वी देख लेते हैं, मोलर मास अफ सल्यूट, that is atomic mass of hydrogen plus atomic mass of chlorine and it comes to be 1 plus 35.50, that is 36.50 gram per mole okay mass of solvent और solvent क्या होगा जग तक नहीं दिया है तो by default जग तक नहीं दिया है by default आपका solvent water ही होगा लेकिन यहां तो gram में है kg में change करिए 1000 से divide करिए it will become 9 by 100 kg ओके आपको solute का mass भी पता चल गया molar mass भी पता चल गया solvent का mass भी पता चल गया वो भी kg में पता चल गया अब आप formula लिखे molality of HCl solution equals to mass of HCl hydrochloric acid upon molar mass of HCl into 1 upon mass of solvent okay ठीके HCl का mass how much 3 gram values put कर दिशे molar mass 36.50 gram per mole and that mass is 1 upon 9 by 100 should be kg ठीक है इसको solve करते हैं i ieren now therefore molality equals to 3 upon 36.50 into 100 by 9 मोल पर केशी लिखो या फिर लिखिये बश्व थी थी जा नाइन पॉइंट अटाएए अगर पॉइंट अटाएगे तो दो जीरो और भन जाएगे तो यह हो जाएगा अगर आप इसको डिवाइट करते हैं हाँ डिवाइट करने पर जो आपको आंसर मिलेगा रेट आंसर मिल भी जीरो पॉइंट नाइन वन मोलल ओके चिक कर लिजेगा आपने मास रखा मास आफसाल में इंकेशी रखा थाउजन दूपर चला गया कहीं कुछ बर्बान हो तो देख लिजेगा कल्कुलेशन सुपने बहतर नहीं है मेरे फिर भी अगला नूमेरिकल देखते हैं अगला नूमेरिकल परसेंटेज पर होगा मस परसेंटेज गिवन होगा उससे आपको मोलारिटी फायंड आउट करनी है फिर रादला numerical होगा उसके बाद में वो relation पर होगा relation between molality and molality okay next question question number two calculate the molality of three percent three percent glucose solution अच्छों molality के लिए आपको salute का मास दिया हो होना चाहिए हमारा salute क्या है अच्छा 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 और इसमें कुछ solvent तो पता नहीं तो मैंने कहा अगर solvent नहीं गिवन थे तो आप आप डिफॉल्ट water healing इसका interpretation लेखते हैं पाहिए 3% glucose solution का मतलब क्या है 3 gram of glucose that is salute is present in 100 gram solution ठीक है solution का मास पका चलके है therefore mass of solvent and solvent is what by default it is water क्योंकि दिया नहीं है solvent it is equal to mass of solution minus mass of yes बच्चों देखिए mass में खाना ही बन रहा है खाना तयार है अमने निमेरिकल कराने के बाद में उधर ही चला जोगा ओके अशा इसको केजी में चेंज कर लेते है 97 बार 1000 बच्चों आपको solute का mass हुई पता है तो हाँ अलग सब्रेट में लिखिए mass of solute और solute कौन है glucose how much it is 3 gram molar mass of solute formula C6 H12 6 into atomic mass of carbon plus 12 into atomic mass of hydrogen plus 6 into atomic mass of oxygen वाल उस्पूट करिए comes to be 180 180 180 gram per mole अब बच्चों mass of solvent भी पता है आपको और किस महना चाहिए should always be in kgs 97 upon 1000 kg okay हमें salute का mass ही पता है molar mass ही पता है salute का mass of solvent भी पता है और डारेक्टली फामूला लिखकर हम वैल्यूस पूट करेंगे और फाइडाट कर लिए molality therefore molality of glucose solution will be equal to mass of glucose upon molar mass किसका molar mass ग्लुकोस का C6H12O6 okay इंतु वन अपन mass of solvent in kg fine सभी वैल्यूस पुट कर दिशे mass of glucose is 3 gram molar mass is 180 gram per mole and the mass of solvent in kg is 97 by 1000 kg fine now we'll solve this अब इसको सॉल पर लेते हैं 3 gram से gram 3 by 180 into 1000 by 97 molal 6 chart 100 by 562 molal 582 582, 6, 7, 42, 6, 9, 54, a plus 4, okay, it comes to be 0.17 molar, okay, उच्छो, 0.17 molar, तेक यह numerical हो गया, जहाँ पर percentage यहा है, अगला numerical, जहाँ पर आपको, molarity दे रखी हो, और आपको molality find out करने हो, density of solution दे रखा हो, okay, that's numerical, और हमारा इस concept का यह आखरी numerical हो, अगला concept हमारा henry's law का होगा, next video मैं अप्लोड करूँगा, इसके बाद में henry's law, that is for gas liquid solution, question 3, calculate the molality of 4 molar, capital M is molar, NACL solution, whose density, देखिये, density विदर रखी है, is 1.5 gram per milliliter, बच्चों, यहाँ density भी given है, या तो आप full formula निकाले, ठीक है, हमारा formula क्या है, solution, पहले formula लिखते है, small m equals to capital M upon thousand into d minus molarity into molar mass absolute into thousand, अब देखिये, density हाँ gram per milliliter में ही हुआ, हमारा given क्या है, given देखिये, molarity कितनी है, 4, density कितनी है, 1.5 gram per milliliter, अगर आप इसको elaborate में जाएंगे, तो कम से कम 5-6 steps में question होगा, नहीं तो धर्ट लिया प्रट देजे, molar mass absolute, solute, और solute कौन है, NaCl, आप इस, atomic mass of Na, plus atomic mass of chlorine, 23 plus, 35.50, 58.50 gram per milliliter, सभी values पुद कर गे, small m equals to 4 into 1000, 1000 into 1.5, that is density, minus 4 into 58.50, यह हो जाएगा, 4000, देखें, बेक्ग्ग्राउंड में songs में चल रहे है, 1500, कोई नहीं, लुट उठाई है, और numerical करिए, देखें, को आप विए, comes to be 4000, divided by 1-2-6-6, चीक है 1266 अगर आप दिवाइब करेंगे 3.159 and unit is molal that is 3.16 molal आप आप आज हमने इस वीडियो में molality के निवेरिकल्स किये बच्छों हस्ते रहिए मुस्कराते रहिए और पढ़ते रहिए